हाय, आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली बताने जा रहे हैं आपको कि NTPC का जो फॉर्म फिलअप किए थे आप लोग, तो उसका रिफ़ंड आने वाला है, ठीक है। तो उसका कुछ प्रोसेस है, तो वो आपको सारा कुछ इस वीडियो पे बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है सबसे पहले ये देखिए कि 1.2 करोड़ लोग जो है एप्लीकेंट जो है वो इसको फिलअप किया था, ठीक है। NTPC जो फॉर्म है ना, उस वो जो कैंडिडेट जो फिलअप किया था ना, उसका अप्लीकेशन रिसीव्ड हुआ है 1.2 करोड़ का अप्लीकेशन रिसीव्ड है, ठीक है। तो ये सब का जो अप्लीकेशन जो गया है उसका सबका रिफंड भी आएगा जो जो फॉर्म भरा है, ओके। तो अब चलते हैं कि क्या करना होगा, कैसे आएगा, कब से स्टार्ट होगा, वो सारा कुछ आपको डिटेल में बताने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये पीडीएफ जो है वो आया है government of India minister of railway का, ठीक है। ये आज का ही है और ये जो है सारा कुछ हम बताने जा रहे हैं कि कैसे कब से मिलेगा और क्या करना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। तो हम लाइन बाय लाइन पढ़ते जा रहे हैं, आप उसको समझते जाइएगा, ठीक है। As para number 7.0 of C N 119, candidate who had appeared in the first stage computer based test C B T 1, जो कि जो पहला फेज का एग्ज़ाम जिसने दे दिया है, ठीक है, तो वो लोग जो है एप्लीकेबल है इसका रिफंड लेने का, ठीक है। तो हेल्ड ऑन 28 से स्टार्ट हुआ था 2020 में और 31/7/2021 तक इसका एग्ज़ाम चलता रहा और ये सेवेंथ फेज में हुआ, ठीक है। और ये जो है ना, अब phases are entitled to get the refund of their examination fee which has which was rupees two fifty for S C S T और P W D, female, minority, transgender candidate and two four hundred for others, ठीक है, after deduction of banking service charges as applicable, ठीक है। तो ये जो है ये लोग जो फॉर्म फिलअप किए सब लोग, तो सबको रिफंड आएगा, ठीक है। The application have been received almost 2 years back, 2 साल पहले ही फॉर्म भरे थे 2019 में, and in the intervening period changes might have occurred in the bank details of the candidate. कहने का मतलब ये हुआ कि बहुत लोग का बैंक का डिटेल्स चेंज हो चुका होगा और बहुत लोग का जो है ना आईएफएससी कोड है चेंज हो चुका होगा बैंक का, ठीक है। During scrutiny it is observe that large number of payment were made made from the same account number and bank details of the many candidate are no, not available. Further, the IFSC code of the some banks might have been changed after recent mergers. कुछ बैंक एक मर्ज हो गया, ठीक है, उसकी वजह से बैंक का आईएफएससी कोड चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाए, तो इसके लिए जो थर्ड पैराग्राफ में वो क्या लिखा हुआ वो पढ़ते हैं, ठीक है। Accordingly an update bank link will be provided on the official website of RRB which will be live from 11/8/2021 10 hours to 31st August 2023 बज के मतलब 12 बजे रात तक जो है इसका अवेलेबल होगा। स्टार्टिंग जो है 11 तारीख से होगा और चलता रहेगा। इकतीस तारीख के बीच में आपको बैंक का डिटेल्स भरना है, आपका जो बैंक का डिटेल्स है वो आपका भरना होगा फिलअप करके, और उसी में आपका पैसा आएगा, ठीक है। S M S and emails will also be sent to this candidate in their registered email ID and mobile number to provide their correct bank account details. One help menu will be provided to get any clarification or help in case of any trouble while submitting the bank details. मतलब आपको बता दिया जाएगा रजिस्टर ईमेल आईडी जो आपने ईमेल आईडी दिया था और मोबाइल दिया था उसमें मैसेज आएगा जब से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो आप जो भी फिलअप करें उसमें बैंक का डिटेल्स आप एक बार कंफर्म हो, हो जाए उसके बाद ही फॉर्म सबमिट पर क्लिक कीजिएगा जब फॉर्म स्टार्ट होगा, क्योंकि एक बार सबमिट हो जाएगा तो फिर आप फर्दर चेंज नहीं कर सकते। ओके, अब जो है एक बात और बोला है फोर्थ पैराग्राफ में, क्या बोला है उसको समझिए। All candidate who appeared the C B T one, मतलब जो पहला फेज का एग्जाम जो अपीयर्ड कर चुका है, are advise to provide their bank account details for getting the refund of examination fee. तो एग्जाम का जो फी रिफंड होगा उसके बारे में बता रहा है कि पहला होने के बाद, मतलब एग्जाम होने के बाद, they are requested to ensure that the bank account number, name and I F C code entered are correct and check it's carefully before submitting. वही जो बात मैंने पहले बताई थी आपको, वही बात बोल रहा है कि पहले आप उसको कंफर्म हो जाए कि बैंक का डिटेल्स का जो भी नंबर है आप उसको केयरफुली मैच कर लीजिए, उसके बाद ही आप उसको सबमिट पर क्लिक करें, क्योंकि इसके बाद कोई भी मॉडिफिकेशन करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं बचेगा आपके लिए, ठीक है। और एक बात और बोला है, देखिए, RRB shall not be responsible for any failure of refund and account of incorrect details and fund is by. वो अपना जवाब दे दिया कि यदि कोई भी दिक्कत है, रिफंड नहीं आया तो आपका डिटेल्स भरने में प्रॉब्लम हुआ होगा तो इसका कोई भी जिम्मेदारी RRB को नहीं होगा, ठीक है। और देखिए last date for submission thirty first तक होगा, ठीक है। थर्टी फर्स्ट से आप जो है पहले पहले जो है आप इसको फिलअप कर दें। Refund after detection of bank transaction service charges will be admissible subject to verification of the candidate particular with RRB record. Uh, incorrect, incomplete and late claims will reject, reject कर दिया जाएगा यदि इनकरेक्ट होगा और लेट से फिलअप होगा तब, ठीक है। No refund will be given if an applicable fail to submit the bank account as above. Only one refund per bank account will be allowed. कहने मतलब यूनिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि दो तीन लोगों का बैंक अकाउंट आप अपने में कर ले। कहने का मतलब ये हुआ कि single person use single bank account, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप अकाउंट नंबर दे दिए और दूसरा का भी अपना अकाउंट नंबर दे दिए, ऐसा ना किए। जो भी फिलअप करेंगे वो ख्याल रखिएगा इस बात का कि सिंगल होना चाहिए, कि जो बैंक आप यूज़ कर रहे हैं और कोई उसका बैंक और कोई यूज ना करे, ठीक है। और the link of the filling of bank account details along with O T P will.
Also be share through the SMS and email to the registered mobile numbers and email IDs of the candidate concern. कहने का मतलब है कि आपके पास जो है जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा जो कि वेरीफाई करेगा कि सिर्फ आप ही यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा पूरा आपका इन्फॉर्मेशन, बैंक का डिटेल्स वगैरह सारा कुछ बता दिए कैसे फिलअप करना है। ये स्टार्ट हो जाएगा आपका 11 अगस्त से, ठीक है, और कब तक चलेगा? थर्टी फर्स्ट तक चलेगा। इस बीच में आप लोग ज़रूर से ज़रूर भरें और अपना रिफ़ंड जो है वो ज़रूर ले लें, ठीक है। तो अच्छा लगा होगा वीडियो आपको तो इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। और इलेवन तारीख, जब ग्यारह तारीख का जो वीडियो आने वाला है, जब ये जब कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे उसके लिए जो है बने रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। उसका वीडियो जैसे ही आएगा ग्यारह तारीख को मैं वैसे ही डाल दूंगा उसका। Thank you दोस्तों, have a nice day.